आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक बहुत बड़े सोशियोलॉजिस्ट जिन्होंने modern sociology को फाउंड किया, Robert K Merton की। Robert K Merton की बात करें तो इन्होंने कोई बहुत बड़ी सोशियोलॉजिकल थ्योरीज नहीं दी, जैसे मार्क्स ने दी, पार्सन ने दी, डुरखीम ने दी। इन्होंने रियलिटी समझा दी दोस्तों। Robert K Merton को हमको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, इसलिए भी, इस सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि अब exam में आएगा या Mains के लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्योंकि इन्होंने बताया कि सोसाइटी है क्या, कैसे कुछ लोग अपना गोल बड़ी आसानी से अचीव कर लेते हैं, वहीं कुछ लोग को दिक्कत होती है, कैसे इतने सारे रूल्स एंड रेगुलेशन के बावजूद हम एक आइडियल सोसाइटी नहीं बना पा रहे हैं। तो दोस्तों आज हम Robert K Merton की बात करेंगे और इनकी थ्योरीज की बात करेंगे। इतनी ब्यूटीफुली दोस्तों इन्होंने समझाया है, इतने आसानी से इन्होंने समझाया है कि क्या बताऊं। इनका जो डिवाइंस का कंसेप्ट है दोस्तों, डिवियंस का कंसेप्ट है, बहुत ही बेहतरीन है। हम एक एक थ्योरी को देखेंगे दोस्तों और बहुत ही सिंपल वे में समझेंगे। पहले शॉर्ट बायोग्राफी और उसके बाद इनकी थ्योरी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है फेलियर टू ट्रायम्फ, आप इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्रीबुक करिए। दोस्तों StudyIQ का ऐप आ गया, आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी आईडी। लेक्चर की अनाउंसमेंट यहाँ पे होती रहती है, अपडेट्स मैं देता रहता हूँ। दोस्तों Robert King Merton, Robert K Merton again ये भी एक ज्यू, ज्यू थे, ये भी एक यहूदी, बड़े टैलेंटेड होते हैं दोस्तों यहूदी। आप देखिए ना, अगर हम पूरी दुनिया को देखें तो हम ये देखते हैं कि ज्यूइश, ज्यूइश, ज्यूज का कंट्रीब्यूशन जो है वो बहुत ज्यादा है, ठीक है। बहुत इंटेलेक्चुअल, बहुत ही पढ़े लिखे और बड़े इंटेलिजेंट है ना। तो Robert K Merton भी रशियन ज्यू थे, समझ रहे हैं। इनका जन्म 1910 में हुआ था, तो एक मॉडर्न सोशियोलॉजिस्ट है, सबसे बड़ी बात यह है, ठीक है। और अमेरिका में इनकी फैमिली जो है 1904 में आ गई थी। इनके पिताजी जो थे वो एक टेलर थे, है ना। इनके पिताजी एरन शॉगनिकॉफ, बड़ा खतरनाक नाम है, पता नहीं मैंने सही भी पढ़ा कि नहीं। तो इनके पिताजी जो थे वो टे, टे, टेलर थे, ठीक है। और रॉबर्ट, मतलब ये जो इनके पिताजी का सरनेम है ये रॉबर्ट मर्टन ने भी लगाया, मतलब पहले इनका नाम था रॉबर्ट शॉनिक, लेकिन बाद में इन्होंने अपना नाम मर्टन चेंज कर दिया। क्यों? क्योंकि ये मजिशियन थे। जी हाँ, ये बोलते थे ये वाला जो नाम है ना, ये एक जादूगर के लिए अच्छा नहीं है। इनको जादूगरी से बड़ा लगाव था, जादूगरी दिखाते थे ये। और परिवार इनका गरीब था, ठीक है। पिताजी टेलर थे, बाद में कारपेंटर हो गए, तो गरीबी थी। लेकिन मर्टन ने कभी यह नहीं सोचा कि मेरे पास गरीबी है तो मुझे अपॉर्चुनिटी की कमी है। रॉबर्ट मर्टन ने हमेशा यह बताया, हमेशा यही बोला कि अपॉर्चुनिटी की कभी नहीं, कमी नहीं थी। हाँ, इकोनॉमिक कैपिटल नहीं था, लेकिन जहां हम रहते थे वहां मैंने डिफरेंट कल्चर्स एक्सप्लोर किए, ठीक है। सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट मैंने देखा, सोसाइटी कैसे इंटीग्रेट हो रही है।
सारी चीजें मैंने देखी। तो ऐसा नहीं कि गरीब है तो कोई बहाना ढूंढते हैं कि गरीब था तो मैं कर नहीं पाया। इनफैक्ट इन्होंने अपनी सिचुएशन का बहुत अच्छे से यूज किया और खूब पढ़ाई की, ठीक है। तो ये चीज है। शुरुआत में जैसा कि मैंने बताया कि खूब सारी मैजिक परफॉर्मेंस जो परफॉर्मेंसेस जो थे वो स्टेज पे करते थे, और इसीलिए अपने इन्होंने अपना नाम भी चेंज कर दिया, रॉबर्ट मर्टन रख लिया। अब रॉबर्ट मर्टन की बात करें तो इन्होंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की है। बहुत ही कम उम्र में सोशियोलॉजिस्ट बन गए थे ये। सोशियोलॉजिस्ट बनने का मतलब ये है सोसाइटी को इन्होंने समझना शुरू कर दिया था। देखिए एक चीज आप समझिए, जितने भी बड़ी बड़ी थ्योरीज आए हैं, ठीक है, जिन लोगों ने उन थ्योरीज को दिया है, जिन जीनियसेस ने उन थ्योरीज को दिया है, जैसे कार्ल मार्क्स हो गए, रॉबर्ट मर्टन हो गए, एमाइल दुर्खीम हो गए, वो खुद भी भुक्तभोगी हैं। उन सबने देखा है, झेला है। जैसे कार्ल मार्क्स की बात करें, कार्ल मार्क्स ता उम्र गरीब रहे, गरीब परिवार में नहीं जन्मे थे, लेकिन उन्होंने कभी पैसा नहीं कमाया। तो उनको पता था कि कैपिटलिज्म ने दुनिया का क्या कर डाला है। रॉबर्ट मर्टन भी गरीब थे, तो उनको पता था कि सोसाइटी की एक्चुअल प्रॉब्लम्स क्या है। तो जितने भी लोग आए हैं ना, उन्होंने खुद भी चीजों को झेला है। वो कहते नहीं कि जब तक आप दुखी नहीं होंगे ना, तब तक आपका बेस्ट आएगा ही नहीं। इंसान का बेस्ट तभी आता है जब उसका ब्रेन बिल्कुल, कहते हैं ना कि एकदम पीक पे होता है, और वो पीक पे तब होगा जब कभी ना कभी आप दुखी होंगे। एक पीरियड ऐसा आता है हर इंसान की जिंदगी में जब वो बहुत ज्यादा दुखी हो जाता है, और तभी आपका दिमाग सबसे ज्यादा काम करता है। टेंशन में इंसान का दिमाग सबसे ज्यादा काम करता है, ठीक है। तो ये चीज, तो रॉबर्ट मर्टन की बात करें तो बहुत ही कम उम्र में इन्होंने सोशल थ्योरीज को पढ़ना शुरू कर दिया था। अब दोस्त, अब जब रॉबर्ट मर्टन का जन्म हुआ था तब बहुत सारी सोशियोलॉजिकल थ्योरीज आ गई थी दोस्तों। इधर मैक्स वेबर ने अपनी थ्योरी दे दी थी, इधर एमाइल दुर्खीम ने अपनी थ्योरी दे दी थी, बहुत सारे फिलोसफर्स दोस्तों, इमैनुअल कांत, रूसो, इन सबको रॉबर्ट मर्टन ने स्टडी किया, ठीक है। और उसके बाद इन्होंने ये देखा कि इन थ्योरीज को मॉडिफाई कैसे किया जाए, स्पेशली टैलकॉट पार्सन और कार्ल मार्क्स। टैलकॉट पार्सन की बात करें तो अब मुझे उनकी बायोग्राफी पहले कवर करनी चाहिए थी, लेकिन मैं इस लेक्चर में बता दूंगा कि उन्होंने क्या बताया। टैलकॉट पार्सन और कार्ल मार्क्स की थ्योरी को इन्होंने बाकायदा मॉडिफाई किया। इन्होंने बहुत सारे ऐसी चीजें बताई जो कि कॉन्ट्रेडिक्ट करती थी कार्ल मार्क्स को। क्या अभी वो हम देखेंगे। तो इन्होंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की, एमए की, फिर पीएचडी की sociology में, और उसके बाद ये पढ़ाने भी लगे। बहुत सारी चीजें इन्होंने लिखी दोस्तों। उन्नीस सौ चौरासी तक ये पढ़ाते रहे और लिखते रहे। बहुत सारे एसेज, बहुत सारे किताबें इन्होंने लिखी। उन्नीस सौ इकतालीस में इन्होंने Columbia University को ज्वाइन कर लिया और अगले पचास सालों तक ये Columbia University में ही रहे। बहुत सारे इनको टाइटल्स मिले और बहुत कुछ लिखा। पचास से ज्यादा पेपर्स इन्होंने sociology पे लिखे, ठीक है ना। इनफैक्ट इन्होंने सोशल साइंस को एक नई ब्रांच, एक नए डिसिप्लिन के तौर पे स्टैब्लिश कर दिया। ये इनकी सबसे बड़ी खास बात थी, समझ रहे हैं। तो ये चीज थी। ऑनर्स की बात करें दोस्तों तो इनको बहुत सारे नेशनल और इंटरनेशनल ऑनर्स मिले हैं जो इन्होंने रिसर्च की है, ठीक है ना। ये पहले थे जिनको नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस में जगह मिली। First American sociology to be elected a foreign member of the Royal Swedish Academy of Sciences.
उसके बाद दोस्तों बहुत सारी यूनिवर्सिटीज ने, 20 से ज्यादा यूनिवर्सिटीज ने इनको ऑनरेरी डिग्रीज दी हैं, ठीक है, ये चीज। उसके बाद 1994 में मर्टन पहले सोशियोलॉजिस्ट थे जिनको यूएस मेडल ऑफ साइंस मिला, ठीक है। तो काफी अच्छा इनका करियर रहा, काफी गोल्डन करियर रहा और इनका देहांत जो है वो 23 फरवरी 2003 में हुआ। इनको founding father of modern sociology बोला जाता है दोस्तों। तो कमाल का इनका करियर रहा। अब इन्होंने बहुत सारी चीजें बताई, ठीक है। अब हम इनकी थ्योरीज पे आते हैं, हम इनकी थ्योरीज को बहुत अच्छे से समझेंगे, ठीक है। सारी थ्योरीज तो मैं नहीं समझा पाऊंगा, लेकिन जो बहुत इंपॉर्टेंट है वैसे मैं कंक्लूड कर ही दूंगा। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इन्होंने कार्ल मार्क्स और टेलकॉट पार्सन इनको कैसे लिया, इनको कैसे समझा। देखिए पहले इन दोनों को समझना हमको जरूरी है। रॉबर्ट मर्टन ने डायनामिज्म समझाया। रॉबर्ट मर्टन ने बोला कि ठीक है, एक आइडियल समाज अच्छी बात है, रूल्स एंड रेगुलेशन अच्छी बात है, सब सबसे पहले हमको रियलिटी को समझना पड़ेगा। सोसाइटी में जो रियलिटीज है हमको उसको समझना पड़ेगा। और इन्होंने बताया कि सोसाइटी जो है वो चेंज होती रहती है। रेफरेंस ग्रुप मॉडल की बात करें, डिवाइंस थ्योरी की बात करें, फंक्शनैलिटी की बात करें, हर चीज पे इन्होंने अपना, आ, अपना तर्क रखा, ठीक है, अपने अपने रीजंस दिए, ठीक है। अगर हम बात करते हैं फंक्शनैलिटी की, देखिए कार्ल मार्क्स किसकी बात करते हैं, पहले हम कार्ल मार्क्स को समझ, समझते हैं। कार्ल मार्क्स एक कॉन्फ्लिक्टिक समाज की बात करते हैं। कार्ल मार्क्स का क्या कहना है कि एक ना एक दिन कॉन्फ्लिक्ट होके ही रहेगा। किसके बीच में? ये जो कैपिटलिस्ट है और जो लेबर क्लास है, जो प्रॉफिट है, जो सरप्लस प्रॉफिट है वो इधर कैपिटलिस्ट क्लास को जाता है और कैपिटलिस्ट क्लास की वजह से बहुत ज्यादा एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। तो मेगा थ्योरी उनकी थी ये। अब कार्ल मार्क्स की थ्योरी को मैंने पूरा बताया है, कार्ल मार्क्स की बायोग्राफी रिव्यू किया, आप जरूर देखिएगा। तो वो बताते हैं कार्ल मार्क्स एक कॉन्फ्लिक्टिक समाज की बात करते हैं कि एक ना एक दिन समाज में कॉन्फ्लिक्ट होके ही रहेगा जब लोग हद से ज्यादा परेशान हो। अगर टैलकॉट पार्सन की बात करें तो टैलकॉट पार्सन एक यूनिफॉर्म समाज की बात करते हैं, एक यूनिफॉर्म सोसाइटी की बात करते हैं, वो रूल्स एंड रेगुलेशन की बात करते हैं। वो बोलते हैं कि हर एक इंस्टीट्यूशन का एक वर्क होता है, समझ रहे हैं। और यहीं पे ही रॉबर्ट मर्टन उनको सही करते हैं। देखिए ये जो थ्योरीज है ना, इनमें मॉडिफिकेशन होता रहता है, याद रखिएगा। मैंने आपको कई बार बताया है कि जो थ्योरीज एक सोशियोलॉजिस्ट ने, फिलोसोफर ने, साइंटिस्ट ने थ्योरी दे दी, उसके बाद उसको मॉडिफाई किया जाता है, ठीक है। तो ये थ्योरी जो है वो Foundation वर्क होती है। तो रॉबर्ट मर्टन के लिए अच्छी बात यह थी कि बहुत सारे लोग जो हैं, बहुत सारे सोशियोलॉजिस्ट, फिलोसोफर्स ऑलरेडी आ चुके थे और थ्योरी जो है वो बहुत सारी थी उनके पास, अब खाली उसको मॉडिफाई करना था। और रॉबर्ट मर्टन ने इतनी सिंप्लिसिटी से, इतनी अच्छे से इन सारी थ्योरीज को समझाया और अपने तर्क दिए कि क्या बताएं। तो मर्टन क्या बोलते हैं, मर्टन बोलते हैं फंक्शनल यूनिटी की बात, ठीक है। देखिए रॉबर्ट मर्टन, रॉबर्ट मर्टन ये बताते हैं कि जो सोसाइटी है, ठीक है, हम सोसाइटी में स्ट्रक्चर्स को इग्नोर करते हैं। मतलब इसका मतलब क्या है, देखो टैलकॉट पर्सन पार्सन ने बोला कि फंक्शनल यूनिटी की अगर बात करें तो सोसाइटी जो है वो यूनाइट है, पूरा समाज जो है वो यूनाइट है, और सोसाइटी जो है वो रूल्स एंड रेगुलेशंस के खे-, अ, हिसाब से काम करती है। और रूल्स एंड रेगुलेशन कौन बनाता है? इंस्टीट्यूशन। और हर एक इंस्टीट्यूशन का एक स्पेसिफिक गोल होता है, ठीक है, जिसमें, जिसको यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी बोला गया। लेकिन यहां पे ही कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं Robert Merton. Robert Merton बोलते हैं कि पहले के समाज में यह बात सही थी, लेकिन आज अगर मॉडर्न समाज की बात करें तो यह बात बहुत हद तक सही नहीं है, क्योंकि हम यहां पे स्ट्रक्चर्स को इग्नोर कर रहे हैं। सोसाइटी में भी डिफरेंट स्ट्रक्चर्स होते हैं, सोसाइटी में भी स्ट्रक्चर से यहां पे क्या लेना, रिलीजन हो गया, फैमिली हो गई, स्कूल, ये सब डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स हैं सोसाइटी की, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि सोसाइटी के ये स्ट्रक्चर्स जो हैं वो साथ में काम करें, मतलब जरूरी नहीं है कि फंक्शनल यूनिटी बनी रहे। तो हमको इन स्ट्रक्चर्स को स्टडी करना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। यहां पे एक दूसरे से चीज रिलेट करती हैं, सारे स्ट्रक्चर्स एक दूसरे से रिलेटेड है, but it is not necessary कि सारे के सारे स्ट्रक्चर्स एक तरीके से काम करें। जैसे, ठीक है, अब जैसे यहां पे इन्होंने बताते हैं, जैसे, अ, यहां पे स्मॉल सोसाइटीज की बात करें, ठीक है, ट्राइबल सोसाइटीज की बात करें, तो ट्राइबल सोसाइटीज में आप देखेंगे कि वहां पे कल्चर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, समझ रहे हैं, कल्चर जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, और जो एल्डर्स के पास पूरी ताकत होती है, एल्डरली जो है वो जो ट्राइबल स्ट्रक्चर होता है वो पूरी सोसाइटी को गवर्न करते हैं और फैमिली को गवर्न करते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली यही जो फैमिलीज हैं ये ट्राइबल्स में क्या सोसाइटी बनाती हैं, हालाँकि मॉडर्न में भी सोसाइटी बनाती हैं, मतलब हर जगह यही फैमिलीज जो हैं ये सोसाइटी बनाती हैं, लेकिन मॉडर्न समाज में जरूरी तो है नहीं, ठीक है। मॉडर्न समाज में हो सकता है किसी फैमिली में कल्चर, कोई फैमिली कल्चर नहीं फॉलो करती हो, ठीक है, ऐसा जरूरी थोड़ी ना कि कोई फैमिली जो है वो कल्चर फॉलो करे, हो सकता है उनका अलग तरीके का जीने का तरीका हो। तो कहने का मतलब यह है कि जो फंक्शनल यूनिटी है ये स्मॉल सोसाइटी में हो सकती है, लेकिन मॉडर्न समाज में हमको स्ट्रक्चर पे ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा, समझ रहे हैं। तो स्ट्रक्चर इज वेरी इंपॉर्टेंट, और स्ट्रक्चर से क्या रिलीजन हो गया, स्कूल हो गया, फैमिली हो गई, ठीक है, और भी बहुत सारे जो सोसाइटी के स्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है। तो ये चीज। उसके बाद यहां पे यूनिवर्सल, यूनिवर्सल, यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी की बात करते हैं। यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी की बात करें तो यहां पे हर एक इंस्टीट्यूशन का एक स्पेसिफिक गोल होता है। जैसे स्कूल कॉलेज का गोल क्या है, ठीक है, कॉलेज का गोल ये है कि वो मैन पावर दे। सरकार का गोल क्या है, सरकार का गोल ये है कि, अ, एक तरीके से सोशल इंटीग्रेशन हो, ठीक है। इकोनॉमिक का गोल क्या है, इकोनॉमिक का गोल ये है, इकोनॉमिक अगर हम बात करें इकोनॉमिक एक्टिविटी, इंडस्ट्रीज का गोल ये है कि हर किसी को काम मिले। फैमिली का गोल क्या है, लेटेंसी है, समझ रहे हैं।
लॉ एंड ऑर्डर का गोल क्या है? कि सब कुछ सही रहे, प्रॉपर इंटीग्रेशन हो जाए, ठीक है। तो हम ये देखते हैं कि हर एक इंस्टीट्यूट का, अगर यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी की बात करें तो हर एक इंस्टीट्यूट का एक यूनिवर्सल फंक्शन होता है, समझ रहे हैं। जैसे सरकार चाहेगी कि, सरकार यही चाहती है ना कि उसके गोल जो हैं, उसके गोल और समाज के गोल, सरकार जो होती है उस पूरे समाज का दायित्व जो होता है वो इंस्टीट्यूशन के हाथ में होता है, और सरकार भी एक तरीके की इंस्टीट्यूशन है जो यही देखती है कि सोसाइटी सही तरीके से काम करे, गोल जो है वो स्टैब्लिश हो जाए, समझ रहे हैं। अब यहीं पे बताते हैं रॉबर्ट मर्टन की यह भी पूरी तरीके से सही नहीं है, यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी भी जरूरी नहीं है कि हर वक्त काम करे। जैसे, जैसे यहां पे पार्सन्स बताते हैं यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी मतलब समझ रहे हैं ना कि हर एक इंस्टीट्यूशन का एक प्रॉपर फंक्शन होता है और वो यूनिवर्सल है, वो पूरी दुनिया में काम करेगा। जैसे स्कूल का अगर काम है, कॉलेज का काम है कि वो मैन पावर दे, पढ़ाई करवाए, जो स्टूडेंट्स आ रहे हैं उनको पढ़ाई करवाए, और अल्टीमेटली यही स्टूडेंट्स आगे जाके देश को बनाए। यहीं पे ही मर्टन बताते हैं कि ऐसा जरूरी नहीं है। जैसे कॉलेज का एग्जांपल देते हैं, ठीक है। अब कॉलेज का एग्जांपल देते हैं कि कॉलेज में क्या है कि कॉलेज में हमको क्या है, हमको पढ़ाई करनी है, हम इसीलिए कॉलेज जाते हैं, हम कॉलेज में पढ़ने जाते हैं। तो फंक्शन क्या है, यूनिवर्सल फंक्शन क्या है कॉलेज का? पढ़ाना, मैन पावर देना, ज्ञान देना। लेकिन कॉलेज में पॉलिटिकल कैंपेन भी चलती है, कॉलेज में इलेक्शन भी होते हैं, होते हैं कि नहीं? तो अब वो तो काम नहीं है, वो तो यूनिवर्सल फंक्शन नहीं है, लेकिन कॉलेज में तो इलेक्शंस होते हैं। तो बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो पॉलिटिकल लीडर्स बनते हैं। तो कॉलेज जो है वो एक तरीके से पॉलिटिकल फिलॉसफी का भी काम कर रहा है, पॉलिटिकल मोरालिटी का भी काम कर रहा है। बाकायदा यहां पे स्टूडेंट्स पढ़ाई के अलावा ये भी सीख रहे हैं कि पॉलिटिकल लीडरशिप कैसे ली जाए, समझ रहे हैं। तो कॉलेज का तो यूनिवर्सल फंक्शन ये हुआ नहीं। यूनिवर्सल फंक्शन क्या है कॉलेज का कि मैन पावर दो, लेकिन यहां पे तो बाकायदा पॉलिटिकल कैंपेनिंग होती है, कॉलेज में इलेक्शंस होते हैं, लोग चुन के आते हैं, ठीक है। तो ये बताते हैं कि ये यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी भी जरूरी नहीं है कि हर जगह काम करे, हर एक इंस्टीट्यूशन का अलग-अलग फंक्शन हो सकता है, ठीक है। अगर ऐसा होता है, यूनिवर्सल फंक्शन होता है, जैसे सरकार, सरकार की यहां पे बात करते हैं कि सरकार जो है, सरकार का फंक्शन क्या होता है कि गोल अटेन हो, ठीक है, गोल अटेन हो बेसिकली। लेकिन सरकार तो बहुत सारी और चीजों में भी लगी रहती है, सरकार में कभी-कभी करप्शन भी हो जाता है, ओके। तो ये यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी का कंसेप्ट मर्टन के हिसाब से पूरी तरीके से सही नहीं है और इसमें मर्टन ने इसको मॉडिफाई किया, ठीक है। फंक्शंस जो हैं वो सिमिलर या फिर डिसिमिलर हो सकते हैं, जरूरी नहीं है कि एक इंस्टीट्यूट का एक ही फंक्शन, अगर कोई इंस्टीट्यूट का एक फंक्शन है तो उसी फंक्शन पे वो खता, खरा उतरे, उस फंक्शन से भी बहुत सारी चीजें और निकल सकती हैं। ये समझे आप जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं? चलो बहुत बढ़िया।
तीसरी चीज दोस्तों, मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी समझा रहा हूं दोस्तों, क्योंकि काफी चीजें मुझे समझानी है, इसलिए थोड़ा सा जल्दी, टाइम लिमिट होती है मेरे पास। पुलिस की बात यहां पे करते हैं। पुलिस का काम क्या होता है? लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी यही है ना पुलिस का काम, कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। और पुलिस एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है, ठीक है, कि वही लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करे, लेकिन ऐसा ट्राइबल समाज में होता नहीं है। अगर आप ट्राइबल में जाएं तो वहां पे कोई पुलिस नहीं है। वहां पे जो सोशल कंट्रोल है वो किसके पास होता है? वो एल्डर्स के पास होता है। जो एल्डर, जो बूढ़े बुजुर्ग होते हैं, अभी भी आप गांव में देखेंगे तो वहां पे एल्डर्स होते हैं, बूढ़े बुजुर्गों की बात मानी जाती है, पंचायत होती है ना बकायदा, तो सोशल कंट्रोल उनका, उनके पास पूरा होता है। लेकिन मॉडर्न समाज में एक सोशल कंट्रोल किसके पास होता है? पुलिस के पास होता है। समझ रहे हैं? तो कहने का मतलब यह है कि यहां पे यूनिवर्सल, यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी अचीव करना बहुत मुश्किल है। यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी तभी हो सकती है जब समाज बिल्कुल एक हो। अब यहां पे आप भागवत गीता भी फिलोसफी भी लगा सकते हैं। भागवत गीता की जो फिलोसफी है, जो उससे सार निकल के आता है, वो मॉडर्न समाज में आज, अ, उसको आप अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि समाज आज डिफरेंट है। आपको कैपिटलिज्म भी मिलेगा, आपको कम्युनिज्म भी मिलेगा, आपको सोशलिज्म भी मिलेगा, फिर आपको एक्सप्लॉयटेशन भी मिलेगा। समाज एक नहीं है। भागवत गीता यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी की बात करता है, लेकिन आप समझ रहे हैं ना, यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी तभी है जब समाज एक होगा, समाज में बिल्कुल इक्वालिटी रहेगी, लेकिन ऐसा है नहीं। अलग अलग इंस्टीट्यूशन, मतलब जो इंस्टीट्यूशन है, जो उसका काम है, जरूरी नहीं वही काम करे, उससे बहुत सारी चीजें निकल सकती हैं। समझ गए? तो ये चीज है। sociology में नोबिलिटी लाने की कोशिश करते हैं रॉबर्ट मर्टन, बहुत बड़ी बड़ी थ्योरीज नहीं देते हैं, बिल्कुल सिंपल तरीके से समझाते हैं। समझे आप? सोसाइटी डायनेमिक है, सोसाइटी बदलती रहती है, Static नहीं है, जैसे कि पार्सन बताते हैं, पहले से ही रूल्स एंड रेगुलेशन उन्होंने बता दिया, लेकिन ऐसा नहीं है। लाइफ जो है ना, is full with permutation and combination. क्या आ जाए आपके सामने, किस तरीके से आपको बिहेव करना पड़े क्या पता है ना। आपको कभी-कभी रूल्स एंड रेगुलेशन तोड़ने भी होते हैं। आपका परिवार आपको कुछ कहता है, rules and regulation set of rules है, लेकिन बहुत सारे लोग उसको तोड़ देते हैं। एक परिवार से कभी-कभी एक परिवार से क्रिमिनल्स निकलते हैं। अब कोई परिवार यह थोड़ी ना बताता है कि क्रिमिनल बनो, लेकिन यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी के हिसाब से परिवार उनको अच्छी चीजें बताता है, तो सब कुछ अच्छा ही होना चाहिए। लेकिन यही मर्टन बताया कि नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। ये जो यूनिवर्सल फंक्शनैलिटी है ये चेंज होती है, ठीक है। ऐसे तो बिल्कुल आइडियल समाज बन जाएगा, लेकिन आइडियल समाज हम देखते नहीं है। तो ये सवालों का जवाब रॉबर्ट मर्टन देते हैं, समझ गए। उसके बाद दोस्तों यहां पे हम देखते हैं डिवाइंस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डिवाइंस या फिर डिवियंस, डिवियंस बोलते हैं, डिवाइंस बोल रहा हूं मैं, डिवियंस। डिवियंस मतलब क्या? डिविएट होना, मुड़ना। जो आपका पाथ है वहां से मुड़ गए, डिविएट हो गए, समझ गए। तो डिवियंस की अगर थ्योरी की बात करें दोस्तों, तो इसमें रॉबर्ट मर्टन बहुत ही अच्छे से पांच चीजों को बताते हैं।
रॉबर्ट मर्टन बताते हैं कि इंस्टीट्यूशन का मतलब क्या है। ठीक है, देखिए यहां पे पांच कैटेगरी हैं। एक है कॉन्फर्मिटी, वो लोग जो कॉन्फर्मिस्ट होते हैं। कॉन्फर्मिस्ट कौन होते हैं? कॉन्फर्मिस्ट वो होते हैं जो गोल्स हैं, एटीट्यूड टू गोल्स ये एक्सेप्ट करेंगे, एटीट्यूड टू मींस ये एक्सेप्ट करेंगे। मतलब जो लॉ एंड ऑर्डर बनाए हैं, जो भी लॉ एंड ऑर्डर परिवार ने, समाज में समाज ने बनाए हैं, कॉन्फर्मिस्ट उनको एक्सेप्ट करेंगे। जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन है ये लोग फॉलो करेंगे, कभी नहीं, बिल्कुल सीधा रास्ता चलेंगे। लेकिन कॉन्फर्मिस्ट उसके बावजूद अपना गोल अटेन नहीं कर पाते हैं। समझ रहे हैं? सारे रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने के बावजूद ये लोग अपने गोल्स को एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं, जो ये चाहते हैं वो नहीं बन पाते हैं। और यहां पे Robert K Merton बताते हैं, इसी में इन्होंने अल्कोहल भी जोड़ दिया है कि अगर अल्कोहलिज्म की बात करें तो जब लोग अपने गोल को एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं या जब उनके मन का नहीं होता तो अल्कोहल की तरफ जाते हैं। एक तरीके से दुख की बात उन्होंने की है। दूसरे हैं रिचुअलिस्ट। ये कौन होते हैं? ये वो होते हैं जो अगेन ये गोल्स को तो रिजेक्ट करेंगे लेकिन मींस को एक्सेप्ट करेंगे। मतलब जो भी इनके कल्चर में पढ़ाया जाता है, ठीक है, जैसे धार्मिक लोग है ना, अब यहां पे इनका कोई गोल नहीं होता है, गोल्स को तो रिजेक्ट करेंगे ये, ठीक है, और गोल्स अगर पाना भी होता है तो वो उसी तरीके से पाएंगे जैसा इनका इनका समाज इनको बताता है। जो रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए गए हैं बिल्कुल उसी पे ही चलते हैं, ये रिचुअलिस्ट, ठीक है ना। तो एक तरीके से कॉन्फर्मिस्ट और रिचुअलिस्ट जो है वो एक ही हो गए, है ना। दोनों रूल्स एंड रेगुलेशन को बहुत ही अच्छे से फॉलो करते हैं, लेकिन उसके बावजूद ये अपने गोल्स को अटेन नहीं कर पाते। कुछ करते हैं लेकिन ज्यादातर देखेंगे कि जो ये बनना चाहते हैं पीछे रह जाते हैं। अभी मैं आपको बहुत ही अच्छे से बताऊंगा, डिफरेंस बताऊंगा, ये रिचुअलिस्ट और कॉन्फर्मिस्ट समझे आप, ठीक है। अब हम आते हैं तीसरे में, इनोवेटर्स। ये इनोवेटर्स की बात करें, ये कौन होते हैं? ये वो होते हैं इनोवेटर। यहां पे आप देखिए, गोल्स को तो ये एक्सेप्ट करेंगे लेकिन मींस को ये रिजेक्ट करेंगे, ठीक है ना। दोस्तों एक चीज आप समझिए, ये आप मींस और गोल समझ रहे हैं ना, मतलब क्या आप रास्ता अख्तियार कर रहे हैं अपने गोल्स को पाने के लिए, समझे कि नहीं? हो सकता है मैं थोड़ा सा टेक्निकल जा रहा हूं, हो सकता है बहुत लोगों को समझ में ना आ रहा हो, ऐसा तो नहीं कहीं, मैं आपको फिर से बता देता हूं। कॉन्फर्मिस्ट जो होते हैं, जो रास्ता बताया जाता है, रूल्स बताया जाता है, वही एक्सेप्ट करते हैं और उसी उसी को ही एक्सेप्ट करके अपना जो एम होता है, जो उनको पाना होता है, उसको ही पाते हैं वो। जैसे जैसे मान लीजिए आपके परिवार ने बताया जिंदगी भर बेईमानी मत करना, ठीक है, और दस घंटे पढ़ना है तुमको, ठीक है, एक मैं एग्जांपल आपको बता रहा हूं, और इधर उधर बिल्कुल बाहर नहीं जाना है, ठीक है, किसी भी दोस्त की तरफ तुमको आंख उठा के नहीं देखनी है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करनी है।
तो वो आपका हो गया मींस। रूल्स एंड रेगुलेशंस आपके परिवार ने आपके लिए बना दिए और उसी को ही आप फॉलो करेंगे ताकि आपका गोल, जो आपका एम है, वो अचीव कर लें आप। समझ रहे हैं? तो ये जो कॉन्फर्मिस्ट होते हैं हर चीज को कंफर्म करते हैं ताकि अपने गोल्स को पा लीजिए। फिर आते हैं रिचुअलिस्ट। रिचुअलिस्ट जो है वो गोल्स को रिजेक्ट कर देते हैं, लेकिन जो रिचुअल्स और कस्टम्स और ट्रेडिशन होते हैं उसको एक्सेप्ट करते हैं। जैसे धर्म में अक्सर होता है, जैसे हिंदुइज्म में भी बहुत सारे ऐसे समाज हैं, इस्लाम में भी आप देखेंगे कि जो, जो उनके कस्टम एंड ट्रेडिशन उसके बाहर नहीं जाते, गोल्स मिले चाहे ना मिले उनको, चाहे वो, आ, उनको मतलब अपने गोल, उनका गोल जो है वो अचीव हो चाहे ना हो, ठीक है। तीसरे बहुत इंपॉर्टेंट है इनोवेटर्स। इनोवेटर्स कौन होते हैं दोस्तों? जो मींस को रिजेक्ट करेंगे, गोल्स को एक्सेप्ट करेंगे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है ये लोग किसी भी तरीके से साम दाम दंड भेद किसी भी तरीके से अपने गोल्स को पाएंगे। एंड जस्टिफाई द मींस, सुना था ना गांधी जी बताते थे, किसी भी तरीके से अपने गोल को पाएंगे। अगर मुझे एक पॉलिटिशियन बनना है, अगर मुझे मिनिस्टर बनना है, मुझे फर्क नहीं पड़ता कि मैं किसका कत्ल कर रहा हूं, क्या कर रहा हूं, कितना करप्ट हूं, बस मुझे अपना गोल दिखाई दे रहा है। ये होते हैं इनोवेटर्स। मतलब ये जो समाज ने रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए हैं उसको रिजेक्ट करेंगे, डायरेक्टली रिजेक्ट कर देंगे, उसको मैनिपुलेट करेंगे और ये लोग आगे जाते हैं। इनोवेटर्स जो होते हैं ये अपने गोल्स को पा लेते हैं, ये अपने एम को पाने में कामयाब हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये समाज से हटके चलते हैं। समझ रहे हैं? ये उन रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो ही नहीं करते। करते भी, ऐसी बात नहीं है। आप कोई देखिए, इट डिपेंड्स। अब इसका मतलब आप ये मत समझिएगा कि आप भी कुछ अनएथिकल काम करें। यहां पे बहुत सारे ऐसे लोग आ रहे हैं, जैसे आप अल्बर्ट आइंस्टीन की बात करते हैं। अल्बर्ट आइंस्टीन तो चलिए बहुत नए हो गए, कॉपरनिकस की बात करते हैं। अब उस समय समाज क्या था, कॉपरनिकस, कॉपरनिकस जब आए थे, उनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, उन्होंने बताया, सिंपल सा उन्होंने मॉडल दिया कि जो प्लैनेट्स है वो सन के इर्द गिर्द चक्कर काटते हैं। पहले ये नहीं सोचा जाता था। टोलोमिक मॉडल क्या बोलता था? कुछ नहीं, ये जो, अ, स-, सन है ये प्लैनेट्स के चक्कर काटता है, ठीक है, ये टोलोमिक मॉडल। तो कहने का मतलब है जो समाज ने रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए हैं उनके विपरीत जाते हैं ये, ठीक है। ये होते हैं इनोवेटर्स और इनकी रिस्पेक्ट भी होती है, हम इनकी रिस्पेक्ट भी करते हैं। बहुत सारे ऐसे पॉलिटिशियंस, कितने सारे ऐसे फिलोसफर्स हैं, जैसे मॉन्टेस्क्यू आप देख लीजिए, ठीक है। अब उन्होंने रूल्स एंड रेगुलेशन थोड़ी ना फॉलो किए, मॉन्टेस्क्यू हो गए, इमैनुअल कांत हो गए, और कितने एमाइल डुरखाइम हो गए, कितने सारे लोग हैं, है ना। आप सोशियोलॉजिस्ट में ही देख लीजिए, उन्होंने मींस को रिजेक्ट किया लेकिन गोल को तवज्जो दी। ये होते हैं इनोवेटर्स, ये अपने गोल्स को पाते हैं। उसके बाद आते हैं तीसरे, चौथे जो आते हैं वो होते हैं रिट्रीटिस्ट।
ये क्या करते हैं, ये दोनों को रिजेक्ट करते हैं और ये सबसे खतरनाक होते हैं। रिट्रीटिस्ट क्या होते हैं, ये गोल्स को भी रिजेक्ट कर देते हैं कि मुझे कुछ नहीं करना जिंदगी में, और ये जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उसको भी रिजेक्ट करते हैं। तो ऐसे लोग क्या हो जाते हैं, ऐसे लोग हिप्पीज हो जाते हैं, ड्रग एडिक्ट हो जाते हैं। परिवार बताता है, परिवार बोलता है कि बेटा तुमको कोई भी बुरी चीज नहीं करनी है, लेकिन वो उस परिवार के रूल को, सोसाइटी के रूल को, अपना जो रिलीजियस रिलीजन है उनके रूल्स एंड रेगुलेशन को, सरकार के रूल्स एंड रेगुलेशन को, सबको किनारे रख देते हैं। समझ रहे हैं? और जब ये रिजेक्शन होता है तो वो लोग ड्रग एडिक्ट हो जाते हैं, क्रिमिनल एक्टिविटीज की तरफ चले जाते हैं, क्योंकि उनका ना ही कोई गोल है ना ही कोई उनके उसूल है। ठीक है, तो कैसे चलेगा? पांचवें आते हैं रिबेलियंस। रिबेलियंस क्या करते हैं, रिबेलियंस कुछ चीजों को एक्सेप्ट करते हैं। ठीक है, जैसे जब रेवोल्यूशन होता है तो रिबेलियंस के ही द्वारा होता है। रिबेलियंस बोलते हैं कि जो सोसाइटी ने रूल्स एंड रेगुलेशन बनाया उसमें कुछ चीजें तो सही हैं, लेकिन कुछ चीजों में चेंजेस आने चाहिए। ठीक है, कुछ चीजों में हम चेंजेस लाएंगे और ये हमको बिल्कुल भी स्वीकार नहीं है। तो वो होते हैं रिबेलियन। ठीक है, और वहां से फिर रेवोल्यूशन आता है। तो ये पांच कैटेगरीज बताई हैं किस तरीके से सोसाइटी जो है, सोसाइटी में जो लोग हैं वो काम करते हैं। ये चीज आप समझे। रिबेलियन इसमें सबसे अलग, न्यू गोल्स न्यू मींस, समझ गए? तो ये Robert K Merton की डिवाइंस टोपोलॉजी है, समझे कि नहीं? और इसमें इंस्टीट्यूशन, अब देखिए यहां पे इंस्टीट्यूशनल मींस क्या है, ठीक है, इंस्टीट्यूशनल मींस क्या है, इंस्टीट्यूशन जो है वो आपके लिए क्या बनाएगा, रूल्स, रूल्स, ठीक है, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाएगा। और इंस्टीट्यूशन ये बताएगा इन रूल्स एंड रेगुलेशन के थ्रू आप कैसे अपने गोल्स को एक्सेप्ट करें। ठीक है, लेकिन अब मैंने आपको बता दिया कि इसमें जो एक्सेप्ट करते हैं दोनों चीजों को वो कॉन्फर्मिस्ट होते हैं। जैसे कॉलेज ने बताया ये चीज करनी है तो कॉन्फर्मिस्ट हो गए। ठीक है, फिर आता है रिचुअलिस्ट, ये सब मैंने आपको बता दिया है। तो कहने का मतलब यह है कि समाज में असमानताएं हैं, ठीक है, डिसिमिलैरिटीज हैं, और यही आप फंक्शनैलिटी से भी रिलेट कर सकते हैं जो मैंने इससे पहले आपको बताया था। फिर एक दोस्तों एक और इन्होंने पॉइंट ऑफ रेफरेंस थ्योरी दी थी, ये भी बहुत कमाल की है। रेफरेंस थ्योरी की बात करें तो रेफरेंस थ्योरी, कोई भी समाज जो है वो एक रेफरेंस पॉइंट बनाता है। ठीक है, जैसे जैसे अगर हम बात करते हैं, हम हम गांधी जी को एक रेफरेंस पॉइंट मानते हैं। ठीक है, गांधी जी एक हमारे रेफरेंस पॉइंट है, जो लो कास्ट के लोग हैं, I am really sorry to use that word, but मुझे समझाने के लिए ये वर्ड यूज करना पड़ रहा है। ठीक है, जो जिनकी कास्ट जो है भारत में, जहां पे जिनको थोड़ा सा मतलब सही नहीं समझा जाता, वो बी आर अंबेडकर को अपना आइडियल मानते हैं, उनके लिए रेफरेंस पॉइंट वो है। ठीक है, कि उन्होंने सबसे अच्छा काम किया। रेफरेंस पॉइंट हम बनाते हैं और यही रेफरेंस पॉइंट आपके फ्यूचर को डिसाइड करता है। हर एक समाज का एक रेफरेंस पॉइंट होता है कि हमको उस इंसान की, जैसे एक इंडिविजुअल है, अब वो बोल दे कि आ, मुझे जो है वो पाब्लो एस्कोबार को फॉलो करना है। अब पाब्लो एस्कोबार तो इतना बड़ा क्रिमिनल था, उस इंसान के लिए रेफरेंस पॉइंट वो हो गया, यानी कि अब जो वो जिंदगी में करेगा वो उसी इंसान के हिसाब से करेगा, जो उसने मीन्स फॉलो किए हैं ना वही वो भी करेगा, यानी कि वो एक ऐसे रास्ते पे चला गया है जो जुर्म की तरफ जाता है।
अगर हम रेफरेंस पॉइंट बनाते हैं, जैसे मान लीजिए कोई इंडिविजुअल है, वो रेफरेंस पॉइंट बना रहा है हिटलर को, तो वो क्या करेगा, हिटलर के हिसाब से चलेगा। हिटलर की जो हिटलर ने किया, जो उसकी आइडियोलॉजी है, वो अपने अंदर वो डालेगा उसको, और उसका जो फ्यूचर है वो उसी तरीके से रहेगा। तो रेफरेंस पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हम क्या रेफरेंस पॉइंट लेते हैं, इससे हमारे फ्यूचर एक्शन जो है वो डिफाइन होते हैं। और फ्यूचर एक्शन का मतलब क्या है, एक्शंस का मतलब क्या है, action is related related to society. कोई भी एक्शन आप कर रहे हैं उसका सोसाइटी पे तो असर पड़ ही रहा है ना, समझे आप। तो ये रेफरेंस ग्रुप थ्योरी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इसी में ही दोस्तों एक रेफरेंट पावर का कंसेप्ट आता है। रेफरेंट पावर की बात करें तो यहां पे जैसे रेफरेंस पावर, इसका एक एग्जांपल लेते हैं कि जैसे आईएएस, ठीक है। अब आईएएस का आईएएस का जो मेन फंक्शन होता है वो क्या, एक अच्छे समाज को बनाए, ठीक है, समाज के लिए काम करता है। लेकिन लोग उस रेफरेंस पॉइंट को नहीं देखते, उस रेफरेंट पावर को देखते हैं। मतलब जो आईएएस की, आईएएस एक रेफरेंस पॉइंट हो गया, लेकिन हम उस पॉइंट को नहीं देख रहे, हम उस पावर को देख रहे हैं कि जब आईएएस मिल जाएगा, जब वो हमको गद्दी, जो कुर्सी मिल जाएगी ना, उससे जो ताकत आएगी, मैं कुछ भी कर सकता हूं। ज्यादातर दोस्तों आईएएस जो है ना, वो पावर के लिए ही बनते हैं, पैसे के लिए नहीं, समाज का कुछ करने के लिए नहीं। भले ही वो कुछ भी बोले, लेकिन कहीं ना कहीं वो ज्यादातर जो होते हैं, पावर आ जाएगी मेरे पास, ठीक है। हालांकि ये अलग बात है कि जब वो आईएएस का मेंस देते हैं, क्योंकि मेंस में आपका पूरा कैरेक्टर टेस्ट हो जाता है, उसमें इसमें सफल नहीं हो पाते, इतने सफल नहीं हो पाते। लेकिन ये रेफरेंट पावर का भी कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम रेफरेंस पॉइंट को भूल के रेफरेंट पावर की तरफ शिफ्ट शिफ्ट हो जाते हैं, समझ रहे हैं। तो ये दोस्तों दो, दो थ्योरीज थी जो मैंने आपको समझाई। आई होप इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। और भी कुछ थ्योरीज है, लेकिन 70 टू 80% चीजें मैंने समझा दी है। अब जब आप Robert Merton को पढ़ेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा कि वो कहना क्या चाह रहे हैं, समझ गए। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग।